इन गीवन प्रॉब्लम डिटर्माइन देरिजल टेंट आफ फॉर फोर्स एक्टिंग ओने बाड़ी सोन फीगर प्रिप्रॉब्लम में सारे एंगल आपके डारेट गीवन थे लेकिन यहां पर राइट ट्रेंगल का केस दिया हुआ है तो सबसे पहले इस टाइप के प्रॉब सब्सक्राइब करते हैं सोलूशन सबसे यह एंगल थीटा वह न होगा तो यह एंगल भी आपका थीटा होन में ठीक इसे हम थीटा टू एजियों करते हैं तो यह भी एंगल अपाट एंगल सिटा टू होतो निकाल लेते हैं from figure 10 theta 1 equal 1 by 2 इसको solve करें तो theta 1 हमें मिलेगा 26.50 degree and theta 2 equal 10 inverse हम लिख सकते हैं 12 by 5 इस तरह theta 2 हम solve करने में मिलेगा 67.38 degree अब हम यह वैलू है हम लिख सकते हैं cable changes यह था previous problem में आपको सारे angle direct given थे है लेकिन यहां right triangle का case दिया हुआ था तो हम angle find out करना पड़ेगा फिर हम resultant or magnitude find out कर सकते हैं अब यह previous problem की तरह हो गया ठीक फिर्स्ट रिज्वर्व फिर्स्ट रिज्वर्व फिर्स्ट रिज्वर्व दें वर्टिकल एंड और और जेंटल direction तो सबसे पहले फॉर्स को हम resolve करेंगे और जेंटल और वर्टिकल डायरेक्शन को तो इस तरह हम ड्रा करते हैं इस resolve सारे फॉर्स को कंपोनेंट रिज्वर्व करें तो मैं पहले ही बता चुका हूं जिसके साथ एंगल बनेगा वह कॉस होगा तो देखिए थ्री किलो न्यूटन का फॉर्स एक्स से थर्टी डिग्री की एंगल बना रहा तो इसका एक्स कंपोनेंट होगा थ्री कॉस्ट थर्टी और यह थ्री किलो न्यूटन का फॉर्स वाई एक्स से सेप्रेट है इसलिए यह एंगल होगा थ्री साइन थर्टी यह वाई कंपोनेंट होगा सेकंड कोडिनेट में आते हैं तो टू पॉइंट टू फॉर्स किलो न्यूटन एक्स एक्स के सार्ट टू इसका एक्स कंपोनेंट आपका होगा टू पॉइंट टू फॉर्स कउस कि टूंट उपॉइंट इसका य कंपटनेंट होगा 2.24 sin 26.50 देखे थर्ड कोडिनेट में 2 किलो न्यूटन X-axis के साथ 60 डिग्री पहद इसके X-component 2 cos 60 मैं पहले ही बता चुका हूँ जिसके साथ एंगिल बनेगा वो cos होगा जिससे अलग होगा वो sin होगा 2 sin 60 देखे वाइस से साथ था था सिलिए sin ये 3.9 X-axis के जाथ 67.38 एंगिल है तो ये इसका X-component होगा 3.9 cos 67.38 डिग्री और इसका Y-component होगा 3.9 sin 67.38 ये मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूँ जिसके साथ एंगिल बनेगा वो cos होगा जिससे से इपरेट होगा वो sin होगा ये आप रिजॉल्व करने के चक्कर में गलत ना करते हैं अब हम इसका सम निकालते हैं तो हम एस्यूम करते हैं समें सम एफ एक्स एक्वल सम और और जेंटल डारेक्शन हम देखते हैं राइट राइट है प्रॉजिटिव हमने जों किया है 3 cos 30 plus 3.9 cos 67.38 देखिए ये 3 cos 30 राइए ये 3.9 cos 67.38 भी राइए चाहिए ये 3.9 cos 67.38 भी राइए चाहिए ये और माइनस 2.24 cos 26.50 इसको सॉल्व करेंगे तो हमें वैलू टोटल मिलेगा 1.094 किलो न्यूटन ये हमें समयसन fx भी वैलू मिला इसको बॉक्स में कर दिया सकते हैं समयसन fy लिख सकते हैं समयसन fy लिख सकते हैं upward sum of the vertical direction क्या होगा upward या होगा 3 साइन 30 अपवर्ड आइक्सम को मने पॉचिटिप लिया है 2.24 sin 26.50 माइनस 3.9 साइन 67.38 माइनस 2 साइन 60 डिगरी इसको सॉल्ब करेंगे तो हमें मिलेगा माइनस 2.83 किलो न्यूटन ये हमारा समयसन fy का वैलू होगा इसको मैंने भॉक्स में कर दिया हम जानते हैं resultant का फार्मूला resultant के लिए हम लिख सकते हैं resultant का फार्मूला हम जानते हैं we know that r equal summation fx का होल स्क्राइब summation fy का होल स्क्राइब अगर हम वैलू पूट करें तो ये summation fx की वैलू आया था इसको solve करेंगे तो resultant और equal हमें मिलेगा 3.0333 किलो न्यूटन यह हमारा रिजल्टेंट का फार्मूल है एंगल विथ और इंटर फार्ट करने के लिए अंगल विथ और इंटर और इंटर और इंटर सुपोर्स थेटा इकल समीशन एफ वाई बाई समेशन एफ एक्स वैलू फुट करें थेटा इकल टेन इन वर्स समेशन एफ य की वैलू हमें मिला है माइनस 2.83 और समेशन एफ वाई की वैलू में मिला है 1.094 इसको solve करेंगे तो थेटा एक्वल हमें मिलेगा माइनस 68.86 यही हमारा एंगल का वैलू है यह हमारा कंप्लेट सुलूशन हुआ यह हमारा एंगल और यह हमारा रिजल्ट सुलूशन दा इंट